माधवपुर नाम के एक गांव में मोहनलाल और उसकी पत्नी सरिता का एक छोटा सा घर है। उनकी दो जुड़वा बेटियां हैं, नेहा और निशा। ये देखो सरिता, दोनों के दाहिने कान के पीछे ये कैसे निशान है। अच्छा है, जुड़वा बच्चों के साथ ऐसा ही होता है। इससे पता चलता है कि दोनों के बीच कितना गहरा रिश्ता है। सरिता की बात सच निकली, दोनों के बीच बहुत प्यार था। नेहा और निशा हमेशा एक दूसरे के साथ खेलती थी। ऐसे ही चार से पाँच साल बीत गए। दोनों एक पल के लिए भी एक दूसरे से दूर नहीं रहती थी। परिवार के सभी लोग खुशी खुशी दिन बिताते थे। एक दिन नेहा और निशा गांव में होने वाले मेले के लिए निकली। दोनों मेले में पहुंची ही थी कि तभी अचानक मेले में आग लग गई। अरे आग, आग! भाग निशा, भाग! दोनों भागने लगी, लेकिन भीड़ में वे बच्चियां कितनी दूर भाग पाती। अचानक नेहा पीछे रह जाती है और निशा भागकर आगे निकल जाती है। नेहा जमीन पर गिरकर रोने लगती है, लेकिन निशा उसकी चीखें नहीं सुन पाती। कुछ देर दौड़ने के बाद निशा को एहसास होता है कि नेहा उसके साथ नहीं है। वह रोते हुए चिल्लाती है, नेहा कहाँ है तू? वहीं मोहनलाल और सरिता भी आ जाते हैं। निशा डरकर सारी सच्चाई बता देती है। सभी मिलकर नेहा को बहुत खोजते हैं, लेकिन वह नहीं मिलती। आखिरकार हार मानकर मोहनलाल घर लौटता है। उधर आग पर काबू पा लिया जाता है, लेकिन भीड़ में नेहा बेहोश होकर गिर जाती है और जमीन पर पड़ी रहती है। सरिता नेहा को खोकर रोती रहती है। इंतजार करने के बाद भी नेहा नहीं मिलती और धीरे धीरे परिवार ने उसकी मिलने की उम्मीद छोड़ दी। कुछ साल बीत गए। निशा अब बड़ी हो गई थी और उसके लिए रिश्ते आने लगे। एक दिन शहर से उसके लिए एक रिश्ता आया। लड़के का नाम रोहन था और वह एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करता था। उन्होंने दो लाख रुपए दहेज की मांग की। मोहनलाल ने कर्ज लेकर दहेज का इंतजाम किया और निशा की शादी रोहन से हो गई। निशा ससुराल चली गई। शुरुआत में निशा खुश थी, लेकिन उसकी सास जानकी ने सिर्फ दहेज के लालच में शादी के लिए हाँ की थी। कुछ रिश्तेदार जानकी के कान भरने लगे कि तू कैसी बहू लाई है, इसे शहरी कायदे कानून भी नहीं आते। ये बातें जानकी को चुभने लगी और वह निशा पर अत्याचार करने लगी। रजत की सास जानकी को यह सब बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने कहा, तू गवार ही रहेगी, हमारा सम्मान मिट्टी में मिल जाएगा। इसके बाद रजत दूसरी शादी कर पायल को घर ले आया, जिससे जानकी बेहद खुश हुई।